हेलो और नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर। आप सबका प्यार और सपोर्ट मिल रहा है, इसके लिए आप सबका धन्यवाद। पेश है series review Bridgerton season three part one. यह netflix पर प्रसारित हो रही है। तो क्या आप सब दर्शक राजशाही ब्रिटेन के रीजेंसी कालखंड, जिसमें कि सुंदर कॉस्ट्यूम, बड़े बड़े महल, सुंदर गहने, अच्छा संगीत, नाच गाना, रोमांस, कुछ सेक्स, न्यूडिटी और ठीक ठाक समय व्यतीत करने के लिए तैयार हैं? पिछली बार क्वीन शार्लेट के ऊपर जो सीरीज आई थी, अगर हम उसे भी जोड़ ले तो यह ब्रिजर्टन फ्रेंचाइजी का चौथा सीजन है। मुख्य कलाकार है Regé Jean Page, Julie Andrews, Jonathan Bailey, Ruth Gemmell, Polly Walker, Golda Rosheuvel, Phoebe Dynevor, Simone Ashley, Luke Newton, Nicola Coughlan. यह सीरीज लेखक जूलिया क्विन के आठ पार्ट ब्रिजर्टन नॉवल सीरीज उपन्यास पर आधारित है। यह सब जानकारी देने के बाद दोस्तों, यहाँ हम देना चाहते हैं एक स्पॉइलर अलर्ट। अब इसके आगे हम criticise, analyse, explain, evaluate, discuss करेंगे इस सीरीज सीरीज का कहानी, उसके character, plot angle, main events, twist, turns, story development, places आदि की बातें करेंगे। दोस्तों, इसके साथ ही यहाँ हम देना चाहते हैं कॉपीराइट डिस्क्लेमर। चैनल और वीडियो पर कॉपीराइट क्लेम नहीं आए, इसलिए हम सीरीज के सीन या फुटेज ज़्यादा नहीं दिखा सकते। तो कैसी है ये फिल्म, आइए थोड़ी बात करते हैं। इस सीरीज में क्या अच्छा है, क्या खराब है, क्या पॉजिटिव है, क्या नेगेटिव है, क्या ये सीरीज सीरीज आपको एंटरटेन करती है या नहीं, क्या ये सीरीज सीरीज बिंज वॉच है या नहीं, और क्या इस सीरीज के लिए अपना कीमती टाइम देना वर्दी है भी या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। Bridgerton season three part one अभी 16 मई 2024 को चार एपिसोड आए हैं और 16 जून 2024 को पार्ट टू में बाकी एपिसोड आएंगे। हम सभी जानते हैं कि यह सीरीज 18वीं शताब्दी के अंत में लंदन, इंग्लैंड के हाई सोसाइटी, राज परिवार और उच्च वर्ग के ब्रिजर्टन फैमिली के बच्चों की रोमांस, प्रेम कहानी पर आधारित है। जिन दर्शकों ने इस सीरीज के पिछले पार्ट नहीं देखे तो एक छोटा सा रिकैप कर लेते हैं। पहले सीजन में ब्रिजर्टन परिवार की बड़ी लड़की डैफनी के रोमांस और शादी की कहानी दिखाई गई। अगले सीजन में ब्रिजर्टन परिवार के सबसे बड़े लड़के एंटनी के रोमांस पर आधारित थी। तीसरा सीजन महारानी शार्लेट की शादी और ब्रिजर्टन सीरीज के बैकग्राउंड स्टोरी पर आधारित था। यह सीजन ब्रिजर्टन परिवार के तीसरे लड़के कॉलिन ब्रिजर्टन और उनके पड़ोसी परिवार की लड़की पेनेलोपी फेदरिंगटन के प्रेम कहानी पर आधारित है। यह सीजन लेखक की चौथी किताब book number four romancing mister Bridgerton पर आधारित है। कहानी की बात करें तो पिछला सीजन जहां खत्म हुआ था, यह कहानी वहां से ही आगे बढ़ती है। एक नया साल लंदन, ब्रिटेन में सीजन विवाह का मौसम है, सर्दियों खत्म है और बसंत ऋतु है। महारानी के सामने विवाह की उम्र की लड़कियों को प्रथम बार प्रस्तुत किया जा रहा है, जिसके ब्रिजर्टन परिवार से लड़की फ्रांचेस्का ब्रिजर्टन का और फेदरिंगटन परिवार से पेनेलोपी फेदरिंगटन महारानी के सामने आएंगे।
पेनेलोपी फेदरिंगटन इस सीजन में विवाह करना चाहती है, जैसा कि ट्रेलर में बताया गया था, और कॉलिन विदेश का दौरा खत्म कर वापस आ गया है। पिछले दो सीजन में इन दोनों के बीच सामान्य दोस्ती बताई गई, जो इस सीजन में प्यार परवान चढ़ेगा और क्या सीजन के अंत तक दोनों की शादी पक्की होगी। पेनेलोपी फेदरिंगटन गोपनीय रूप से लेखक है और अपने अखबार लेडी विसलडाउन के जरिए कुछ बहुत बड़े राज भी खोल देगी। पिछले सीजन में एलोइस ब्रिजर्टन को यह राज पता है कि गोपनीय अखबार लेडी विसलडाउन को लिखने वाला कोई और नहीं बल्कि पेनेलोपी फेदरिंगटन है, और इस कारण एलोइस ब्रिजर्टन की दोस्ती पेनेलोपी फेदरिंगटन से टूट गई थी। फिर भी इस सीजन में दोनों एक दूसरे से अपनी दोस्ती सुधारने का प्रयास करते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा अन्य किरदार जैसे कि मिस क्रेसिडा कूपर है, जो शादी करने के लिए किसी अमीर नवाब राजकुमार को ढूंढ रही है और पेनेलोपी फेदरिंगटन को परेशान करती है। वहीं ब्रिजर्टन परिवार की मुखिया लेडी वायलेट ब्रिजर्टन अपनी बेटी फ्रांचेस्का ब्रिजर्टन की शादी के लिए अमीर नवाब राजकुमार को ढूंढ रही है। साथ ही लेडी वायलेट ब्रिजर्टन परेशान है कि उसके दूसरे बेटे बेनेडिक्ट ब्रिजर्टन को एक खूबसूरत और सेक्सी विधवा महिला टिली आर्नल्ड से प्यार हो गया है और लेडी वायलेट ब्रिजर्टन इसके खिलाफ है। इसके साथ सीरीज में मिस मल्होत्रा के नाम से एक भारतीय इंडियन ब्रिटिश कैरेक्टर को भी दिखाया गया है, जिसे कलाकार बनिता संधू ने निभाया है। इसके अलावा बड़े बेटे एंटनी की इंडियन ब्रिटिश पत्नी और उसकी बहन के रिश्ते पर भी एक कहानी का प्लाट एंगल है। यही इस सीजन की कहानी का मूल मूल सारांश है। नोवेल की पूरी कहानी तो हम सबको पता है, फिर भी क्लाइमैक्स और फर्स्ट पार्ट की एंडिंग बताकर हम आपका मजा खराब नहीं करेंगे दोस्तों। बात करें हमारे एक्सपीरियंस की तो दोस्तों हमेशा की तरह इस सीजन में भी ब्रिटेन के राजशाही और उच्च वर्ग, अमीर वर्ग के परिवारों को बढ़ा चढ़ाकर दिखाया गया है, जिसके बहुत सुंदर कॉस्ट्यूम, बड़े महल, सुंदर गहने, राजशाही की पाबंदियां, रस्म रिवाज दिखाए गए हैं जो आपको हंसाते हैं, जिसमें कुछ कॉमेडी है, ह्यूमर है, रोमांस है। यह सीरीज आप बिना ज्यादा दिमाग लगाए सिर्फ मनोरंजन के हिसाब से देखोगे तभी आपको मजा आएगा। देखो, इस सीरीज के लेखक ने आठ किताबें लिखी हैं, उसे हिसाब से netflix भी इसे लंबा समय तक बनता रहेगा, जिसमें अलग अलग प्रकार से प्रेम कहानी, रोमांस और परिवार के सदस्यों की विभिन्न परेशानियों और संघर्ष को दिखाया जाएगा। कहानी में एक इमोशनल एंगल है जिसमें बात करी गई है कि अगर एक लड़की बहुत सुंदर ना हो तो क्या वह शादी नहीं कर सकती, उसके लिए क्या कोई अच्छा रिश्ता क्यों नहीं आता है। इस बात पर बहुत सारे व्यंग, डायलॉग और कटाक्ष के माध्यम से चर्चा करी गई है, जो कि मुख्य किरदार पेनेलोपी फेदरिंगटन पर बात करती है। ये जरूर एक हाईलाइट है। हमारे हिसाब से आठ या दस एपिसोड सीरीज बनाना लंबा और बोरिंग सा लगता है। netflix वालों को यह सीरीज सिक्स या सेवन एपिसोड की बनाना चाहिए। कहानी थोड़ा तेज गति से चलेगी और दर्शकों का ध्यान भी बना रहेगा, क्योंकि इस सीजन में कुछ बहुत नया जैसा नजर नहीं आया। जैसे हम टेलीविजन पर टीवी शो देखते हैं जो हर रोज आते हैं और थोड़ी बहुत कहानी आगे बढ़ती है, बस वैसा ही इस सीजन का भी एक्सपीरियंस लगा। यह सीरीज आपका ठीक ठाक मनोरंजन करती है। सीरीज में बहुत सी कॉमेडी और फनी सिचुएशन भी दिखाई गई है। इसके अलावा दोस्ती, परिवार के सदस्यों के एक दूसरे का सपोर्ट वाला एंगल भी ठीक तरीके से दिखाया गया है। netflix वालों ने तकरीबन 900 करोड़ से 1200 करोड़ से ऊपर रुपए खर्च करे हैं, तो उसे हिसाब से प्रोडक्शन वर्क बहुत बढ़िया नजर आता है।
नाच गाने वाले सीक्वेंस भी बढ़िया नजर आते हैं। देखने के लिए एक विजुअल एक्सपीरियंस अच्छा मिलता है। जैसा कि अभी हाल में netflix पर हीरा मंडी आई थी, बड़े सेट और सुंदर कास्ट्यूम और गहने पर कहानी में कुछ ज़्यादा नया नहीं है या ऐसा कुछ बहुत एक्साइटिंग होने वाला हो वैसा कुछ भी नहीं है। कहानी प्रिडिक्टेबल है, आपको कुछ कुछ अंदाजा हो जाता है कि अब आगे क्या होगा। भारतीय दर्शकों को लुभाने के लिए तीन चार ब्रिटिश इंडियन कैरेक्टर्स जिन्हें कि भारतीय मूल के कलाकारों ने निभाया है उन्हें भी दिखाया गया है, जिनकी कहानी साइड लाइन के तौर पर ही है। शायद अगले सीजन में कुछ बड़ा हो जाए। बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन के बिना अगर आप इसे देखोगे तभी इंजॉय कर पाओगे। अगर आप इसे नहीं भी देखते हो तो कुछ मिस तो नहीं करोगे। हाँ, एक क्यूरियोसिटी सब में रहती है कि पिछले सीजन में क्या हुआ और अब यहाँ क्या होगा, उस एंगल से जरूर दर्शक इसे देख सकते हैं। पॉपकॉर्न खाते हुए दोस्तों के साथ वीकेंड पर समय व्यतीत करना हो, आईपीएल देखने का मूड नहीं हो तो यह सीरीज आप एक बार देख सकते हो। आपको सेक्स सीन और न्यूडिटी देखने को मिलेगी और एडल्ट लैंग्वेज भी आपको थोड़ी बहुत इस सीरीज में सुनने को मिलेगी। यह सीरीज आप पॉपकॉर्न खाते हुए एक बार देख सकते हो, नहीं भी देखोगे तो कुछ खास मिस नहीं करोगे आप। हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। आपने यह सीरीज सीरीज को देखा हो तो आपको कैसे लगा, आपके ओपिनियन नीचे कमेंट में लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।
हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे अन्य वीडियो भी देखें। चैनल से जुड़ने के लिए धन्यवाद।